दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि Tradingo मोबाइल एप्लीकेशन से आप first time कैसे login करेंगे, आप पासवर्ड अपना कैसे जनरेट करेंगे और पे इन payout इस एप्लीकेशन के थ्रू कैसे आप कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाके Tradingo नाम का एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लें, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरह का आपका एप्लीकेशन ओपन होगा। जो नंबर आपने रजिस्टर्ड करवाया है उस नंबर को सिंपली यहाँ पे आपको प्लेस करना पड़ेगा। ओके, तो मैं नंबर प्लेस कर देता हूँ। इसके बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन में आपको सिंपल सा क्लिक करना है। तो आपको कुछ ओटीपीस प्राप्त होंगे आपके मोबाइल नंबर और मेल आईडी जो आपने रजिस्टर्ड करवाया है उस मेल आईडी पे आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। फिर इसके बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे इंटर योर पिन नंबर, ठीक है, आपको जो पिन आया होगा वो पिन आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैं कुछ भी डाल देता हूँ। आपको सिंपल से यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना पिन जनरेट करना है। चार डिजिट का आप कुछ भी आप जनरेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद सेम, सेम जो आप डाल रहे हैं वो आपको नीचे भी आपको डालना पड़ेगा। इसके बाद ओके कर देना है आपको। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक इनेबल नाउ, एक स्किप नाउ. ये बोल रहा है कि आपका फिंगरप्रिंट जो है आपके मोबाइल फ़ोन पे वो आपको चालू करके रखना है या फिर नहीं चालू करना है, ठीक है। मैं अपना फिंगरप्रिंट चालू करूँगा क्योंकि उससे ज़्यादा कुछ सही रहता है। तो इनेबल नाउ में क्लिक कर दीजिए आप, ठीक है। इसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे आपको एप्लीकेशन के अंदर देखना पड़ेगा आपको, क्योंकि Tradingo एक कंपनी है जो पावर्ड बाय स्वास्तिका है, मतलब स्वास्तिका की ही एक सब कंपनी है Tradingo. तो आपको जो एप्लीकेशन मिलेगा कुछ स्वास्तिका के जैसा ही देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। ओके, तो आप यहाँ पे सिंपल सा देख सकते हैं, मेनू वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आपको लाइट मोड पसंद नहीं है तो आप डार्क मोड भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सबसे नीचे आप जाएंगे और सेकंड ऑप्शन देखेंगे, डार्क और नाइट मोड का ऑप्शन देखने को आपको मिल जाएगा। तो डार्क नाइट मोड ऑप्शन भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद आप ऊपर जाएंगे, फंड ट्रांसफ़र में क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो ये ऐड फंड में आपका आ जाएगा। सिंपल सा यहाँ पे क्या करेंगे, अपना अमाउंट डालेंगे, इसके बाद डन में क्लिक करेंगे, प्रोसीड ऐड टू फंड में क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि कितने टाइम बाद आपका जो है फंड एप्लीकेशन के अंदर शो करने लगेगा। तो सिंपल सा आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर यूपीआई के द्वारा आप अगर फंड डालते हैं तो सिंपल सा आप क्या, आपका जो अमाउंट है पंद्रह मिनट के अंदर ही अपडेट हो जाएगा, नेट बैंकिंग के थ्रू हो जाएगा। और अगर N E F T, R T G S, I M P S करते हैं तो दो घंटे का टाइम आपको लग सकता है। याद रहे, जब भी आप Demat अकाउंट में फंड डालें, ऐड करें, तो किसी और के बैंक से ना करें। आप अपने ही बैंक जो आपने अकाउंट खुलवाते समय दिया था उसी बैंक से ही अपना पे इन करें। अदरवाइज़ वो फिर फंड अगर किसी और बैंक से आप करते हैं या किसी और के, या फिर अपने ही किसी और बैंक से आप फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो वो फंड फिर क्या होता है, फंस जाता है। तो आप ऐसी गलती ना करें, आप अपने ही बैंक से पहले यूपीआई में जाके चेक कर लें कि आपका बैंक सेम बैंक ऐड है कि नहीं है, ठीक है। मैं पे ऑनलाइन में क्लिक कर देता हूँ, प्रोसीड में क्लिक करूँगा। मेरे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, एक गूगल पे का, फ़ोन पे का। आपका फ़ोन पे, गूगल पे, जिससे भी आपको करना है आप यहाँ पे सिंपल सा कर सकते हैं। फ़ोन पे में क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने का। इसके बाद पे में क्लिक करेंगे और क्या कर सकते हैं, अपना यूपीआई नंबर डाल देंगे तो आपका पे इन हो जाएगा सिंपल सा। उसी तरह अगर आपको यूपीआई के माध्यम से नहीं, नेट बैंकिंग के थ्रू करना है तो सिंपल सा आप नेट बैंकिंग में क्लिक करेंगे, पे ऑनलाइन में क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऑनलाइन में क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा बफरिंग लेगा, फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आपका सिंपल सा आपका जो भी बैंक होगा उसका नेट बैंकिंग का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड अपना डाल के आप क्या कर सकते हैं, अपना जो भी अमाउंट है इसमें पे इन कर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि आप इसमें अपना विड्रॉवल फंड कैसे कर सकते हैं अगर पैसे आपको निकालना है। याद रहे, अगर आपको फंड की रिक्वायरमेंट है, अगर आप विड्रॉ कर रहे हैं तो सिंपल सा विड्रॉ में क्लिक करें और जो भी अमाउंट आपको आपका payout करना है वो सिंपल से यहाँ पे आप डालेंगे और विड्रॉ वाले ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे तो आपको पे आपका फंड जो है आपको सात या आठ बजे के अंदर आपके Demat अकाउंट में सेम डे आ जाएगा। अगर आप payin दो बजे से पहले करते हैं तो सेम डे आपके Demat अकाउंट में छः सात बजे आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा पे आपका फंड। और अगर आप दो बजे के बाद payout करते हैं, विड्रॉ फंड करते हैं, तो अगले दिन वो छः सात बजे आपको आएगा जो आपका फंड रहेगा। याद रहे, आप अगर शनिवार को या फिर रविवार को payout करते हैं तो आपका जो है payout वो नहीं आएगा, वो मंडे ही आएगा, payout शाम को ही आएगा। ठीक है, तो जब भी आप payin payout करें तो आप इन चीज़ों का ज़रूर याद रखें। ठीक है, तो ये रहा बेसिकली आपका पे इन, payout और first time कैसे login करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, और अगर आपको नया अकाउंट ओपन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन के मैं दे रहा हूं, तो वहां पे जाके आप नया अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Thank you.